YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने रेडियो कार्यक्रम मन की बात के जरिए आज एक बार फिर देशवासियों से अपने विचार साझा करेंगे। ये इस कार्यक्रम की 45वीं कड़ी होगी। इससे पहले मन की बात के 40वें संस्करण में उन्होंने खेल पर जोर दिया था, साथ ही वीर सावरकर का भी गुणगान किया था। उन्होंने कहा था कि मानव जाति के विकास यात्रा में किसी न किसी एडवेंचर की कोख में ही प्रगति पैदा हुई है। विकास एडवेंचर की गोद में ही जन्म लेता है। और हरियाणा में अब बहादुरगढ़ भी मेट्रो सिटी बन जाएगा। लोगों को काफी समय से इसका इंतजार था, जो आखिरकार अब पूरा होगा। आज पीएम नरेंद्र मोदी इसका उद्घाटन करेंगे। चलिए अब सीधा आपको बहादुरगढ़ लेकर चलते हैं, जहां पर हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर पहुंचे हैं उद्घाटन करने के लिए, जो मेट्रो लाइन बहादुरगढ़ से खोली जा रही है और यहां पर वो जनता को संबोधित कर रहे हैं।
समय निकाला। मैं बहादुरगढ़, झज्जर और रोहतक की जनता तथा हरियाणा सरकार की ओर से आपका, आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्रधानमंत्री जी, ये मेट्रो लाइन जो बहादुरगढ़ को दिल्ली से जोड़ेगी, 2 फरवरी 2013 इसका शिलान्यास हुआ था। 11 किलोमीटर की लंबी लाइन 2028 करोड़ रुपए से बनकर तैयार हुई है। यहां से दिल्ली तक आने जाने का एक रास्ता जो बना है, बहादुरगढ़, रोहतक, झज्जर की जनता के लिए बहुत ही एक उपयोग इसका होगा। जो लोग आना जाना नहीं भी करेंगे उनके लिए भी ease of living, ease of living इसका वो अनुभव कर सकेंगे, क्योंकि ट्रैफिक जाम की समस्या से उनको निदान मिलेगा। हरियाणा की धरती से प्रधानमंत्री जी, आपका इतना प्रेम है कि आपने कितने ही इंफ्रास्ट्रक्चर के जो हमको जितने भी प्रोजेक्ट दिए हैं, न केवल दिए हैं बल्कि बहुत शीघ्रता से उनको पूरा करने का काम चल रहा है। मैं इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। पिछले वर्ष आपने दिल्ली से और फरीदाबाद मुजस्सर तक की लाइन 13 किलोमीटर उसका उद्घाटन किया था। आगे बल्लभगढ़ तक वो बनकर के तैयार होने वाली है। इसी प्रकार हमारा जो 907 किलोमीटर का 9 नेशनल हाईवे का जो एक तोहफा हरियाणा को केंद्र सरकार की ओर से मिला है और 4 नेशनल हाईवे जिसका चौड़ाकरण का काम चल रहा है, इससे भी हरियाणा की जनता को बहुत लाभ होगा। अभी पिछले दिनों में केजीपी का आपने उद्घाटन किया, 500 दिन के अंदर अंदर उसको तैयार करा करके इतना जल्दी जो आपने काम कराया है, आपकी दृढ़ संकल्प शक्ति का ये परिचायक है। इसी प्रकार हरियाणा में केजीपी का जो केएमपी का जो रास्ता है, जिसका एक भाग मानेसर से पलवल बनकर चालू हो चुका है और दूसरा भाग जो, जो अभी आ, कुंडली से और मानेसर तक ये बहुत जल्दी शीघ्र पूरा होगा। इसका भी मैं आपसे निवेदन करूंगा कि उसका भी उद्घाटन करके हरियाणा की जनता को ये आप समर्पित करेंगे। हमारे बहुत से प्रोजेक्ट ऐसे भी हैं जिनके प्रपोजल बन गए हैं और जिनके लिए बहुत हमको आशा है कि वो प्रपोजल भी जल्दी तैयार होंगे, क्योंकि दिल्ली हरियाणा तीन तरफ से दिल्ली को लगा हुआ है। तो इस प्रकार से जितने भी नेशनल हाईवे हैं सबके ऊपर मेट्रो अथवा आर आर टी एस जो रीजनल रैपिड मेट्रो सिस्टम है, इसके लिए भी सारी लाइनें जितनी पेंडिंग है, प्रपोजल हैं जो तैयार हो गए हैं, उन सबका काम शीघ्रता से हो सके, ये भी मैं आपसे निवेदन करूंगा। और मैं आपके बीच में, जनता के बीच में बहुत अधिक समय न बोल करके अब अंत में आपसे मैं निवेदन करूंगा कि हरियाणा की हमारी जनता को आप अपने, आप अपने शब्दों से हमको आशीर्वाद दें और हरियाणा की जितनी भी योजनाएं हैं जो हमारी पेंडिंग हैं वो सब आप शीघ्रता से पूरी कराएं। यही निवेदन करते हुए मैं आपको निवेदन करता हूं कि आप हमारा मार्गदर्शन करें।
सर्वप्रथम माननीय प्रधानमंत्री महोदय बटन दबाकर डिजिटल उद्घाटन करेंगे उस शिला पट्टिका का जो इस कार्यक्रम स्थल पर है। देवियों सज्जनों, आइए करतल ध्वनि के साथ आभार व्यक्त करें माननीय प्रधानमंत्री महोदय का उनकी इस कृपा के लिए जिन्होंने डिजिटल उद्घाटन के माध्यम से बहादुरगढ़ मुंडका मेट्रो सेवा का शुभारंभ किया है। ये आप सबको इसकी हार्दिक बधाई। और हम इस अवसर पर हम प्रार्थना करेंगे माननीय प्रधानमंत्री महोदय से कि वे अपने संबोधन से हम सबको कृतार्थ करें।
हरियाणा के लोकप्रिय एवं अविरत परिश्रम करने वाले मुख्यमंत्री हमारे मित्र श्रीमान मनोहर लाल जी, केंद्रीय मंत्रिपरिषद के मेरे सहयोगी श्री श्री हरदीप सिंह पुरी जी, हरियाणा सरकार के मंत्री श्रीमान ओम प्रकाश धनखड़ जी, बहादुरगढ़ के विधायक भाई नरेश कौशिक जी, वहां उपस्थित अन्य सभी महानुभाव और वहां पर बहुत बड़ी संख्या में पधारे हुए हरियाणा के मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, सबसे पहले आप सभी को, हरियाणा और दिल्ली के लोगों को बहादुरगढ़ मुंडका मेट्रो लाइन शुरू होने पर बहुत बहुत बधाई। हरियाणा का बहादुरगढ़ आज दिल्ली मेट्रो से जुड़ गया है।
गुरुग्राम और फरीदाबाद के बाद अब बहादुरगढ़ हरियाणा का तीसरा बड़ा क्षेत्र है जो दिल्ली मेट्रो से कनेक्ट हुआ है। आज के इस लोकार्पण के बाद हरियाणा में मेट्रो नेटवर्क की लंबाई 26 किलोमीटर तक पहुंच गई है। साथियों, दिल्ली में चल रही मेट्रो ने किस तरह लोगों का जीवन बदला है, उसका गवाह हर वो व्यक्ति है जिसने कभी न कभी इसमें सफर किया है। मैं भी कई बार दिल्ली मेट्रो में सफर कर चुका हूं। आज से ये अनुभव बहादुरगढ़ मुंडका लाइन पर चलने वाले लोगों को भी मिलने वाला है। विशेषकर बहादुरगढ़ में तेजी के साथ विकसित होते उद्योगों की वजह से काफी अरसे से मेट्रो का इंतजार हो रहा था। बहादुरगढ़ में अनेक कॉलेज, इंस्टीट्यूट्स और यूनिवर्सिटीज भी हैं। दिल्ली से हर रोज अनेक छात्र छात्राएं आवाजाही करते हैं। अब इस क्षेत्र के लाखों उद्यमों को, विद्यार्थियों को, अलग-अलग प्रोफेशन के लोगों को दिल्ली आने जाने में और आसानी होगी। ऐसे तो बहादुरगढ़ को गेटवे ऑफ हरियाणा कहा जाता है, लेकिन ये मेट्रो लाइन यहां डेवलपमेंट का गेटवे बनकर पहुंची है। मेट्रो की वजह से लोगों की सहूलियत बढ़ेगी, नई कॉलोनियां बनेगी, उद्योगों का विस्तार होगा, तो रोजगार के भी नए अवसर बनेंगे। कनेक्टिविटी का विकास से जो नाता है, इस मेट्रो नेटवर्क को देखकर हम सब इसे भली भांति समझ सकते हैं। अभी दिल्ली एनसीआर में करीब 280 kilometre metro line operation operational है।
जिस तेजी से इसका विस्तार हो रहा है, बहुत ही जल्द शंघाई, बीजिंग, लंदन और न्यूयॉर्क के बाद दुनिया के पांचवें सबसे बड़े मेट्रो नेटवर्क के तौर पर दिल्ली मेट्रो की पहचान होगी। साथियों, जो सपना दिल्ली में साकार हुआ है, अटल इरादों का जो परिणाम आज दिल्ली एनसीआर की जनता देख रही है, वैसा ही प्रयास पूरे देश में किया जा रहा है। मेट्रो से जुड़े कार्यों में एक बहुत बड़ी कमी ये थी कि हर शहर में पहले अपने-अपने तरीके से काम किया जा रहा था। मेट्रो और उससे जुड़े निर्माण कार्यों के लिए कोई नीति नहीं थी और इसलिए कोई मानक, कोई स्टैंडर्ड, टेक्नोलॉजी, इक्विपमेंट, कोई कुछ तय नहीं था। सरकारों की, नेताओं की मर्जी के मुताबिक, स्टेशन और अलग-अलग विभागों के हितों के मुताबिक सब निर्णय बिखरे हुए पड़े रहते थे। एक बिखराव महसूस होता है। अब 2017 में देश की पहली मेट्रो पॉलिसी के बना के बाद अब इन सब चीजों को एड्रेस किया गया है, इन पर ध्यान दिया गया है। लोगों को एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन और फिर अपने घर या दफ्तर तक पहुंचने में परेशानी ना हो, इसके लिए शहरों के पूरे ट्रांसपोर्ट सिस्टम का इंटीग्रेशन किया जा रहा है। अब देश में ही कहीं, कहीं पर भी मेट्रो बने, लेकिन एक तय स्टैंडर्ड पर काम करेंगे। साथियों, 21वीं सदी की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए शहरों में स्मार्ट, सुलभ, सस्ता और साफ सुथरा पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम देना इस सरकार की प्रतिबद्धता है। आज देश के 12 शहरों में मेट्रो नेटवर्क का विस्तार किया जा रहा है। देश के दूसरे शहरों को भी मेट्रो से जोड़ने के लिए राज्य सरकारों को प्रेरित किया जा रहा है। इसके साथ ही मेट्रो के डिब्बे भी देश में तैयार करने का काम किया जा रहा है। गुजरात के बड़ौदा में, तमिलनाडु के चेन्नई में आधुनिक प्लांट बनाए गए हैं।
मेट्रो प्रोजेक्ट्स में मेक इन इंडिया को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने प्रोक्योरमेंट की पॉलिसी को बदला है और लगभग 75 परसेंट भारत में बना सामान लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। साथियों, मेट्रो की व्यवस्था हमारे अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और सहयोग का भी एक बेहतरीन उदाहरण है। पहले कई देशों ने मेट्रो के लिए हमारी मदद की। अब भारत दुनिया के कई देशों को मेट्रो के कोच की सप्लाई करने के लिए तैयार हो रहा है। न सिर्फ अंतर्राष्ट्रीय संबंध बल्कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म कैसे काम करता है, उसका भी मेट्रो एक जीता जागता सबूत है। आज देश के जिन जिन राज्यों में भी मेट्रो बन रही है, वहां केंद्र और राज्य सरकारों की सक्रिय भागीदारी से बन रही है। साथियों, दिल्ली एनसीआर की ही बात करें तो आज जितना मेट्रो नेटवर्क विकसित हुआ है, उसने हर रोज लगभग 6 लाख गाड़ियों की जरूरत को खत्म किया है। मेट्रो ने लोगों का समय बचाया है, पैसा बचाया है और प्रदूषण भी कम करने का काम किया है। मेट्रो के साथ ही सरकार दिल्ली एनसीआर में ट्रांसपोर्ट की पूरी व्यवस्था को ही आधुनिक और लोगों की जरूरत के मुताबिक बनाने का काम कर रही है। दिल्ली को हाई स्पीड रेलवे के माध्यम से सोनीपत, अलवर और मेरठ से जोड़ने के लिए रीजनल रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम पर भी काम चल रहा है। इसके अलावा दिल्ली के चारों ओर एक्सप्रेसवे का एक घेरा बनाकर उस काम को भी पूरा करने के लिए हर कोई संबंधित लोग पुरजोश कोशिश कर रहे हैं। इसके पहले चरण का यानी ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे का कुछ दिन पहले ही मैंने लोकार्पण भी किया था। हरियाणा की तरफ से श्रीमान मनोहर लाल जी ने वेस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर भी काम प्रगति पर है ऐसा मुझे बताया है। पेरिफेरल एक्सप्रेसवे ने दिल्ली से होकर गुजरने वाली छोटी बड़ी गाड़ियों की संख्या को 25 से 30 प्रतिशत तक कम किया है।
इससे ट्रैफिक पर तो प्रभाव पड़ा ही है, प्रदूषण की एक बड़ी वजह भी कम हुई है। भाइयों और बहनों, न्यू इंडिया के लिए न्यू और स्मार्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इस सरकार का कमिटमेंट है। बीते चार वर्षों में रोड, रेलवे, एयरवे, वाटरवे और बिजली से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर पर सबसे अधिक निवेश किया गया है। करगिल से लेकर के कन्याकुमारी तक, कच्छ से लेकर के कामाख्या तक कनेक्टिविटी पर बल दिया जा रहा है। सबसे लंबी सुरंगें हो या फिर सबसे बड़े पुल, एक के बाद एक सारे प्रोजेक्ट समय सीमा में पूरे किए जा रहे हैं। भारत माला प्रोजेक्ट के तहत देश में पैंतीस हजार किलोमीटर लंबे आधुनिक हाईवेज का जाल बिछाने का काम शुरू किया गया है। आने वाले समय में एक तरफ जहां सौ से ज्यादा वाटरवेज देश के ट्रांसपोर्ट सिस्टम में बड़ा बदलाव लाएंगे, वहीं छोटे छोटे शहरों में विकसित होते एयरपोर्ट लोगों का हौसला आसमान तक पहुंचाने का काम करेंगे। ये आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे शहरों को 21वीं सदी में आर्थिक विकास का केंद्र बिंदु बनाने में मदद करेंगे। देश के अलग-अलग इलाकों में जितना ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत होगा, संपर्क सुगम होगा, जितना ज्यादा ट्रांसपोर्ट के अलग-अलग माध्यम एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, उतना ही लोगों का जीवन आसान बनेगा, व्यापार के नए अवसर खुलेंगे, रोजगार के नए अवसर उपलब्ध होंगे। साथियों, सरकार के इन प्रयासों में सामान्य जन आप सभी की सक्रिय भागीदारी के बिना संभव नहीं होता है, ये बहुत आवश्यक है। आइए न्यू इंडिया के लिए बन रहे इस इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए मिलकर और अधिक प्रयास करें। एक बार फिर हरियाणा और बहादुरगढ़ की जनता को बहुत बहुत बधाई के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूं और इस कार्य का सबसे अधिक लाभ हमारे नागरिक उठाएं, निजी व्हीकल से जितना जल्द हो सके मुक्ति पाएं। फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत आभार।
को रवाना करें। एक बार करतल ध्वनि के साथ आइए हम आभार व्यक्त करें प्रधानमंत्री महोदय का। प्रधानमंत्री महोदय अपने कर कमलों से हरी झंडी दिखाकर प्रतीक रूप में इस मेट्रो रेल सेवा का यहां से शुभारंभ और इसे रवाना कर रहे हैं। बहुत बहुत आभार माननीय प्रधानमंत्री महोदय का, उनकी कृपा, उनके स्नेह, हरियाणा के प्रति उनके विशेष स्नेह और इस देश को नई ऊंचाई, नई इंडिया के निर्माण के लिए उनके समर्पण के लिए बहुत बहुत आभार माननीय प्रधानमंत्री महोदय का। मैं निवेदन करूंगा माननीय मुख्यमंत्री महोदय से कि वे आए, प्रधानमंत्री महोदय का आभार भी व्यक्त करेंगे और आपको संबोधित भी करेंगे। माननीय मुख्यमंत्री हरियाणा श्री मनोहर लाल जी।
आज के इस अवसर पर मैं अपने लोकप्रिय प्रधानमंत्री परम श्रद्धेय श्री नरेंद्र मोदी जी का बहुत आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने आज बहादुरगढ़ से दिल्ली की मुंडका तक की ये जो रेल लाइन का नया मेट्रो की जो सर्विस है इसको शुरू कराया। मैं बहुत बहुत उनका आभारी हूं और विशेष तौर पर अभी हमारे बीच में हमारे सांसद श्री दीपेंद्र हुड्डा जी भी आए हैं, इनका भी स्वागत है। और एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि बहादुरगढ़ के अंदर तीनों जो मेट्रो स्टेशन हैं इनके नाम रखने के कुछ प्रस्ताव हमको मिले हैं और उनमें बहादुरगढ़ का नाम जोड़ा जाए ऐसे भी प्रस्ताव मिले हैं। मैं श्रीमान हरदीप पुरी जी को वो जो सारे प्रस्ताव सौंप दूंगा ताकि हमारी जो दिल्ली मेट्रो की कमेटी है जिनको ये नाम फाइनल करने होते हैं उनके माध्यम से वो नाम जो है फाइनल कर सके। उनमें प्रस्ताव पारित प्रस्ताव जो मिले हैं पंडित श्रीराम शर्मा जी के नाम से रखा जाए, शहीद ब्रिगेडियर होशियार सिंह जी के नाम से रखा जाए, चौधरी देवीलाल जी के नाम से रखा जाए, ऐसे कुछ अन्य प्रस्ताव भी आए हैं, लेकिन कमेटी सोच समझ के विचार करके और इन नामों के प्रस्ताव के बारे में अंतिम निर्णय लेगी और बहुत जल्दी इनका निर्णय अपने को बताया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबका भी बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो बहादुरगढ़ में मेट्रो लाइन का से आगाज हो गया है। देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरी झंडी दिखाकर बहादुरगढ़ से लेकर मुंडका तक की मेट्रो लाइन का शुभारंभ किया और इस दौरान यहां पर मनोहर लाल खट्टर भी मौजूद थे और साथ ही सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने भी यहां पर शिरकत की।